दोस्तो आप जब भी बिमार पढ़ते हैं और डॉक्टर के पाथ जाते हैं तो डॉक्टर आपको प्रिस्क्रिप्शन लिख कर देता है उसे पढ़ने में आपको 90% टाइम्स जरूर तकलिफ होती होगी प्रिस्क्रिप्शन को देख कर क्या आपके मन में कभी यह सवाल उटा है कि आखिर सभी डॉक्टर की हैंट्रेटिंग इतनी खरब क्यों होती है आखिर डॉक्टर्स के पर्चे पर लिखी गई बाते पटना इतना मुश्किल क्यों होता है आए आज हम इसे के बारे में बात करते हैं तो बिल्कुल बने रही है मेरे साथ इस वीडियो में पूरे एंट तक और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप न करें ने वीवर चैनल को सब्स्राइब तो कर लो और बाजुमें दे घंटी को तबाकर ओल सिलेक्ट कर लेना और हाँ वीडियो के निचे दे के लेक बटन को जरू प्रेस कर लेना दोस्तो एक सर्वे के अनुसार दुनिया में लगबख साथ हजार लोगों के मोत इसी वज़ा से हो जाती है कि वो समझी नहीं पाते है कि डॉक्टर्स ने उन्हें लिख कर क्या दिया है इस बात का भी खुलासा हो चुका है कि कई बार मेडिकल शॉप वाले भी डॉक्टर की लिखावर समझ नहीं पाते है और गलत दवाय दे देते है साथी दवा कब और कितने बार लेनी है ये भी जिस स्टाइल में लिखा जाता है उसे बहुत ही कम लोग समझ पाते दोस्तों आरोशी शर्मन नाम की एक मैला डॉक्टर ने इसका जवाब दिया है उन्होंने कहा है कि डॉक्टर उन्हें डॉक्टर बनने से पहले बहुत मेलत की होती है उन्होंने कम समय में बड़े बड़े एक्जाम कंप्लेट किये होती है इसी कारण समय बचाने के चक्कर में वो हमेशा पहुत ही तेजी से लिखते रहते हैं यही बज़ा है कि ज़्यादा दर डॉक्टर की हेंडरेटिंग इतनी बुरी हो जाती है कि लोगों को हेंडरेटिंग समझ पाना एक टेड़ी खीर हो जाता है डॉक्टर की पास हर दिन इतने पेशंट साते हैं और उनके पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो हर पेशंट को पूरा समय दे पाए और आराम से उससे बात करते हुए उसका परचा तयार करे हकीकत यह है कि ज़यदा तर डॉक्टर हर्बड़ी में रहते हैं मरीजों की परिशानियों को देखते हुए यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने एक गैजट नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें डॉक्टरों को परची पर दवाओ के नाम बड़े अक्षरों में लिखने का आदेश दिया गया है दोस्तों इंटर यानि जो नए डॉक्टर्स होते हैं उनके हेंटरेटिंग अच्छी होती है लेकिन जब उनके उपर काम का लोड बढ़ता है तो वे भी डॉक्टरों की तरह घसिटते हुए लिखने लगते है लोग जगर जगर डॉक्टर की खराब हेंटरेटिंग के कारण उनका मजाक उड़ा थे लेकिन यह मजाक वाली बात नहीं बलकि एक गंबिर बात है क्योंकि इस सबी लोगों को ज़्यादा परिशानी होती है तो आयोग दुस्तों आपको समझ में आयोगा कि डॉक्टर्स लोगों की हेंटरेटिंग इतनी खराब क्यों होती है जानकारी कैसी लग कि इसके बार में कमेंट करके हमें जरूर बताइए वीडियो पसंद आयोगा तिसे लाइक जरूर करे और स्क्रीन पर जोदो आपको दो वीडियो दीख रहें उनको भी आप जरूर वाच कीजे तो मैं आपको मिलता नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ तर तक लिए थैंस पर वाचिंग गुडबाई एंट टेक केर